बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। इन मजल ऐसा हुआ, सब कारज भय सिद्ध, अपने निज वतन की आई जागृत बुध, आई जागृत बुध। अब ए बानी सुन के कोई न फिरे ईमान। प्रणाम सुन सर। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने हरिद्वार के पश्चात जब श्री जी दिल्ली पहुंचते हैं और प्रारंभ में किस तरह औरंगजेब को जगाने का प्रयास करते हैं उस विषय में सुना। हिंदू मत में आई हुई विकृतियों के बारे में भी सुना। औरंगजेब का प्रारंभिक जो जीवन रहा अत्यंत क्रूर, उस जीवनी के विषय में भी सुना। और लालदास जी तथा गोवर्धन दास जी के झगड़े के विषय में भी सुना। और उसी झगड़े के कारण, उसी विवाद के कारण श्री जी अनूप शहर की तरफ प्रस्थान करते हैं। सभी के बीच में किसी को जोश की शक्ति दे देते हैं, किसी को धर्म ग्रंथ खुलने की शक्ति दे देते हैं, किसी को हुक्म की शक्ति दे देते हैं। इस तरह आप स्वयं अनूप शहर पधारे, किस तरह रास्ते में सनंद की वाणी अवतरित हुई, अनूप शहर पहुंचने पर इसका हमने वर्णन सुना। अब आगे महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि अब ए बानी सुन के कोई न फिरे ईमान। सनंद की वाणी ऐसी वाणी है कि यदि कोई सांप्रदायिक कट्टरता को छोड़कर सत्य को स्वीकार करने की प्रवृत्ति से सुनेगा तो ऐसा व्यक्ति बिना किसी लाग लपेट के सनंद को स्वीकार करेगा। सनंद का अर्थ होता है यथार्थ की पहचान अथवा वास्तविकता। उसमें कतेब परंपरा की वास्तविकता को बताया है, कुरान की वास्तविकता को बताया है कि वास्तव में मोहम्मद साहब कहना क्या चाहते थे और जाहिरी मुसलमानों ने उसका किस तरह से अर्थ का अनर्थ किया, कैसे सत्ता के लालच में भिन्न भिन्न समय में अलग अलग सत्ताधारियों ने उसके अर्थ का अनर्थ किया, कैसे उसकी आयतों का अपने स्वार्थ में प्रयोग किया, कैसे कुरान में मिलावट कर दी, जिनको आज मुसलमान भी कहते हैं कि हाँ कुरान में कुछ आयतें शैतानी आयत है पर हम उसको हटा नहीं सकते, इस तरह की बात करते हैं। तो सनंद उन सारी वास्तविकता को उजागर करती है सनंद की वाणी कि वास्तविकता ये है। इसीलिए कह रहे हैं कि इस वाणी को जो कोई सच्चे हृदय से सुनेगा तो स्वीकार कर लेगा और वो श्री जी के स्वरूप पर ईमान विश्वास लेके आएगा। और ये भी विश्वास है कि जब पहुंचे सकुमार को टुक टुक होवे सुल्तान। यदि औरंगजेब बादशाह तक भी ये वाणी पहुंच गई तो वह भी इसे सुनकर प्राणनाथ जी के चरणों में समर्पित हो जाएगा, ऐसा लग रहा है। अब सनंद की वाणी तो अवतरित हो गई, श्री जी अनूप शहर में है, हवेली में। सुंदर साथ के बीच में जब चर्चा होती है तो कतेब पक्ष की भी चर्चा होती है, वेद पक्ष की भी चर्चा होती है। तो जो पाठक, जिनका वर्णन हमने कल की चर्चा में भी सुना था, उसके मन में ये शक हो जाता है, संशय हो जाता है कि ये हिंदू होकर के भी कुरान की बात क्यों करते हैं, कुरान की चर्चा क्यों करते हैं। फिर वह विचार करने लगा कि इनकी जो बात है वो कहाँ तक सच है। उसने श्री जी को अपने घर में पधराया और बहुत अच्छी तरह से सजावट करके बिस्तर वगैरह लगाए, बातें राजें सब करी बीतक अपनी तहाज। और श्री जी ने जागने की सारी बीतक वहां तक की सभी घटनाक्रम को सुनाया कि किस तरह से नौतनपुरी से लेकर के यहाँ तक की जो घटना घटित हुई है। अब सब सुनकर के, पूरा वर्णन सुनकर पाठक को बहुत आनंद की प्राप्ति हुई, क्योंकि जो आधी अधूरी बात सुनता है, जैसे मान लीजिए कि सनंद की एक चौपाई है, सनंद में एक प्रकरण है बिना एक मोहम्मद की, उसमें एक चौपाई आती है कि कई लालें लाल कहा वहीं और हो गए सब जरद, और लाल कोई ना हुआ बिना एक मोहम्मद। अब कोई एक चौपाई पकड़ लेगा, आगे पीछे का प्रसंग देखना नहीं है, कौन से ग्रंथ में किस परिस्थिति में बात कही गई है उसको नहीं समझना है। और सांप्रदायिक कट्टरता पहले से ही भरी हुई है उसके मन मस्तिष्क पर, तो वो सोचेगा कि इसमें तो केवल मोहम्मद की बात की जा रही है, क्योंकि बिना एक मोहम्मद ये शब्द है। आधी अधूरी बात सुनने से ऐसा ही होता है। जब पूरी बात समझ में आती है कि हाँ किन परिस्थितियों में कहा गया है, तो बात समझ में आती है। अब उस पाठक को भी श्री जी की बात समझ में आई, अर्ज अपनी करने लगा, माफक अपने हाल। अब अपने स्थिति के हिसाब से, अपनी परिस्थिति के हिसाब से वो श्री जी से प्रार्थना करने लगा। क्योंकि माफक अपने हाल का तात्पर्य यह है कि उसकी अवस्था कैसी थी। श्री जी से अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह की कामना करते हैं। एक बार बड़े महाराज जी के समय की ये घटना है कि उनको बनारसों माता जी ने कहा था कि महाराज जी इतने सारे सुंदर साथ हैं, परम धाम की दर, इच्छा करते हैं परम धाम का दर्शन करने की, आप दिखा क्यों नहीं देते? महाराज जी ने कहा कि नहीं नहीं, परम धाम कोई नहीं देखना चाहता। बनारस माता जी ने जब जिद की तो महाराज जी ने कहा कि अच्छा ठीक है, सुंदर साथ को जाके बोल दो कि आपकी जो भी कामना होगी महाराज जी पूरी करेंगे। बनारसों माता जी ने जाके कह दिया। अब कोई जाकर के कह रहा है कि महाराज जी हमारी भैंस दूध नहीं देती है, कोई जाके कह रहा है कि हमारी बहू हमारे से लड़े है, कोई जाकर के कह रहा है कि मेरे बेटे की नौकरी लगवा दो, कोई कह रहा है कि मेरे बेटे की शादी करवा दो। सभी लौकिक कामना कर रहे हैं। अनूप शहर का जो चौधरी है, पाठक है, वह भी इससे अलग नहीं है। किसी पारिवारिक अथवा सांसारिक परेशानियों से वह घिरा हुआ था। उसने श्री जी की बात को सुनकर के इतना तो अनुमान लगा लिया कि ये पहुंचे हुए संत हैं, बड़े महात्मा हैं, तो मैं इनसे आशीर्वाद ले लूं, मेरी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। कुछ लोग इस तरह की कामना करते हैं। एक आगे भी प्रसंग आता है, हरि सिंह नाम का एक व्यक्ति है, श्री जी को अपने घर पे लेके जाता है, पूरी सेवा करता है दिल से, और सब सुंदर साथ भी श्री जी भी सेवा से प्रसन्न हो जाते हैं। उसके बाद बोलता है दरबार में मेरा मुकदमा चल रहा है, वो ठीक करवा दो, मेरे पक्ष में निर्णय दिला दो। तो कुछ लोग ऐसी कामना करते हैं, कुछ लोग शेख सलीमान जैसे लोग चमत्कार की कामना करते हैं, कुछ सुंदर साथ ऐसे हैं जो राज्य से राज्य की कामना करते हैं कि हमें केवल परमधाम का आत्मिक आनंद चाहिए। इस तरह से वहाँ घटना घटित हुई। यहाँ सेती आए के साथ को दिया दीदार, तुमको सैया हुक्म जो भेजा परवरदिगार। अब पाठक के घर से चलकर श्री जी वहाँ पहुँचे जहाँ सुंदर साथ ठहरे हुए थे। सुंदर साथ को दर्शन दिया और कहा कि तुमको सैया हुक्म जो भेजा परवरदिगार, राज्य के हुक्म ने आपके लिए कुछ भेजा है। क्या भेजा है? सनंद की वाणी, जिसका पता जब सुंदर साथ को चला तो सुंदर साथ में बहुत ही खुशी की लहर फैल गई कि अब हमें कुरान समझने के लिए किसी और पर निर्भर नहीं होना पड़ेगा, अब हम स्वयं ही समझ सकते हैं। श्री जी ने शेख बदल जी को हुक्म दिया कि आप जाओ, इस वाणी को लेकर के जाओ और कोशिश करो, प्रयास करो कि सुल्तान तक ये बात पहुंचाई जाए। कैसे पहुंचाई जाए? शेख बदल जी वाणी को सिरोधार्य करके आए दिल्ली, सनंद ग्रंथ लेकर के आए हैं। अब कैसे मिला जाए, बादशाह से मिलने का तो कोई तरीका उनको सूझ नहीं रहा है। दिल्ली में पहुंचे तो जो ईदगाह था वहां का मस्जिद, जुम्मे के दिन, जुम्मा कहते हैं शुक्रवार को, तो जुम्मे की नमाज के वक्त चले गए और जाकर सनंद की वाणी का गायन करने लगे। जोर जोर से गायन कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि कोई तो ऐसा जिज्ञासु हो जो सुने, जो समझने की कोशिश करे। लोग बहुत सारे थे, क्योंकि मुसलमानों में जुमे की नमाज का एक अलग महत्व माना जाता है। भले ही दूसरे दिन में सभी लोग नियमित रूप से जाएं या न जाएं, पर जुमे के नमाज के लिए सब लोग जाते हैं। तो वहाँ बहुत सारे लोग थे। कहते हैं शेख बहुत पुकारिया, देखा दज्जाल का बड़ा जोर। तो शेख बदल जी ने अपने तरफ से बहुत पुकार किया, गायन किया, प्रयास किया कि कोई सुने, पर उन्होंने देखा कि यहाँ तो दज्जाल का शोर है। दज्जाल का शोर कहने का तात्पर्य ये नहीं कि कोई व्यक्ति है जो जोर जोर से हल्ला कर रहा है, नहीं। दज्जाल उसे कहा जाता है, आगे जितने भी जगह पर प्रसंग आएंगे आप समझ जाइएगा कि कोई भी व्यक्ति, वस्तु हो, परिस्थिति हो, जो भी आत्म जागृति के मार्ग में, राज्य और ब्रह्म सृष्टि के मार्ग में बाधा बने, वह दज्जाल है। ब्रह्मवाणी के प्रचार में कोई भी बाधा बने, वह दज्जाल है। अब वहाँ जो जाहिरी मुसलमान थे वो कहते हैं कि कोई कहे हिंदवी मिने लिखे एह कलाम, बाता तो बरहक है पर हमें रवा नहीं इस ठाम। दज्जाल को कैसा बताया है, आगे कयामत का प्रसंग आने वाला है। दज्जाल को कहा गया है कि वो काना होता है। काना का मतलब जिसकी एक आंख हो। एक आंख होने का तात्पर्य केवल बाहरी दृष्टि है, शरीर की दृष्टि को वो समझता है, वेशभूषा और भाषा के बंधन को समझता है। इसीलिए अब लोगों के मन में ये भावना है, जाहिरी कर्मकांडी शरीयती मुसलमानों के मन में, कि कोई कहता है कि ये जो वाणी है वो हिंदी भाषा में लिखी है, कोई कहे हिंदी में ने लिखी यह कलाम। कहते बात तो तुम्हारी सच है, पर हिंदी में लिखे होने के कारण हम मान नहीं सकते। इस तरह से ये दज्जाल किसी को वाणी स्वीकार करने नहीं दे रहा है। अब लोगों की इस तरह की बात सुनकर शेख बदल जी अपने घर चले जाते हैं और कुछ समय के बाद गनी बेग की हवेली में पहुंचते हैं। वहां पहुंचकर सनंद की वाणी का गायन करने लगते हैं। सनंद की वाणी में से एक प्रकरण, जैसे अभी मैंने थोड़ी देर पहले दृष्टांत दिया था कि तहां सनंदे वाचन लगे बिना एक मोहम्मद, तब एक सैयद बोलिया बात जहल की लिए जिद। बिना एक मोहम्मद की सनंद का वो गायन करने लग गए। उसमें आप सनंद खोल करके ये प्रकरण पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें ये बताया है कि इस संसार में बड़े-बड़े पैगंबर हुए, संदेशवाहक के नाम पर एक नहीं अनेक हुए। ऐसा नहीं कि केवल मोहम्मद पैगंबर हैं, उनसे पहले ईसा हुए, उनसे पहले मूसा हुए, दाऊद हुए। समय समय पर मोहम्मद साहब से पहले भी एक लाख बीस हजार पैगंबर हो चुके थे। नूरनामा नामक एक ग्रंथ है, उसमें वर्णन है। वाणी कहती है नूर नामे पैगंबर लिखी एक लाख बीस हजार। तो एक लाख बीस हजार पैगंबरों का वर्णन आता है, लेकिन सनंद की ये वाणी, ये प्रकरण का कथन है कि उन सभी पैगंबरों में मुहम्मद साहब की जितनी शोभा किसी को भी नहीं मिली है। ऐसा इसीलिए कहा जा रहा है कि देखिए, जितने भी पैगंबर हुए वो गलत रास्ता तो नहीं दिखाएंगे। पैगंबर का अर्थ होता है जो पैगाम दे, जो संदेश दे। मूसा पैगंबर ने सबसे पहले कते परंपरा को देखा जाए तो उन्होंने दस धर्मादेश बनाए।
वहाँ के उस समय के जो यहूदी लोग थे उनको धर्म के दस आदेश बताए। हमारे हिंदू परंपरा में धर्म के दस लक्षण है ना, सारे वही तो नहीं है पर उनमें से कुछ लक्षण हैं और कुछ अच्छी अच्छी बातें उसमें सिखा रखी है कि जैसे चोरी नहीं करना, तुम चोरी नहीं करोगे, तुम झूठ नहीं बोलोगे, तुम परिस्त्री गमन नहीं करोगे, तुम सातवें दिन को पवित्र रखोगे, तुम झूठी गवाही नहीं दोगे। इस इस तरह की बातें उसमें लिखी हुई दस धर्मादेश में। सातवें दिन को पवित्र रखने का मतलब सातवां दिन जो न्याय का है ना, तो यहाँ ऐसे कर्म करो कि न्याय के दिन तुम्हें सिर नीचा न करना पड़े। तो इस तरह की बातें जिनको दस धर्मादेश कहा जाता है वो मूसा पैगंबर ने दिया। ईसा मसीह ने भी उस चीज़ का पालन कराया, उनको हटाया नहीं पर उनके साथ में कुछ और चीज़ें जोड़ी। मुसलमान भी इन दसों धर्मादेश को मानता है, वे भी इन दस में से किसी को भी नहीं ठुकराते। सातवें दिन को मुस्लिम भी मानते हैं, ईसाई में भी एक संप्रदाय ही है। जैसे मुसलमानों में शिया सुन्नी सूफी है ना, बहावी बरेलवी देवबंदी, ऐसे ही ईसाइयों में रोमन कैथोलिक है, प्रोटेस्टेंट है, एक है मेथोडिस्ट, एक है सेवेंथ डे एडवांटिस्ट, ऐसे करके बारह तेरह मत है। उनमें एक तो संप्रदाय ही चला है उनका, सातवें दिन की इच्छा करने वाले सेवेंथ डे एडवांटिस्ट। तो सातवें दिन को सभी मानते हैं। तो जितने पैगंबर हुए एक लाख बीस हजार की संख्या में, उन सब ने अपने अपने समय में कुछ न कुछ अच्छी बातें बताई है। हिंदू मत में भी बहुत सारे अवतार माने गए हैं, जैन मत में तीर्थंकर हुए। अभी हमने थोड़ी देर पहले वाणी गायन सुना, कई देव दानव हो गए, कई तीर्थंकर अवतार। तो जितने भी तीर्थंकर पैगंबर अवतार हुए उन सब ने अज्ञानता की दिशा में भटक रही जनता को, मनुष्य मानव जाति को धर्म की राह दिखाने का प्रयास किया। पर एकमात्र मुहम्मद साहब ऐसे हैं जिन्होंने उस अरसे अजीम में जाकर खुदा की अमृत सूरत का दीदार किया, अर्थात परमात्मा का दर्शन किया, उनसे बातें की। परमधाम जाकर के बातें करने वाले कोई नहीं थे। मूसा पैगंबर को भी खुदा के केवल नूर का दर्शन हुआ है। एक प्रसंग आता है कससुल अंबिया नामक ग्रंथ में कि मूसा पैगंबर को कोहतूर पर्वत पर खुदा के नूर की झलक मिली थी तो कोहतूर पर्वत जल के भस्म हो गया था।
तो इस तरह से पैगंबर बहुत हुए पर मोहम्मद साहब की जैसी शोभा किसी को नहीं है, ऐसा सनंद का वह प्रकरण जिसमें वर्णन किया गया है। जब ये वर्णन कर रहे थे तो वहाँ एक सैयद था जो मूर्खतापूर्ण तर्क देने लगा, मूर्खतापूर्ण बातें करने लगा कि तुम ऐसी बात कैसे कह सकते हो कि केवल मोहम्मद हुए हैं, मोहम्मद से पहले भी तो इतने सारे पैगंबर हुए, क्यों कुफर बोलत हो है एक मोहम्मद अलैहिस्सलाम, तुम एकमात्र मोहम्मद साहब की महिमा गाकर कुफ्र क्यों बोल रहे हो। एते पैगंबर भय तीन काहू नहीं नाम, इतने सारे पैगंबर हो गए, तुमने इनमें से किसी का भी नाम नहीं लिया। नाम नहीं लिया ऐसा नहीं है, पर ऐसा है कि जितने पैगंबर हुए उनमें मोहम्मद साहब की सर्वोपरि महिमा है, ऐसा उस प्रकरण में बताया है। अब उससे झगड़ा हुआ, वो बात समझा नहीं, वहाँ से फिर शेख बदल पुनः अपने घर चले गए। उधर श्री जी दो चार दिन अनूप शहर में रहने के बाद वापस दिल्ली आ गए। उन्होंने शेख बदल जी को बुलाया, बुला करके पूछा कि आपने जो प्रयास किया सनंद की वाणी पहुंचाने का, उसका परिणाम क्या निकला। शेख बदल जी कहते हैं कि श्री जी साहब, हमने अपनी तरफ से तो पूरा प्रयास किया, पर कहते हैं मैं तो बहुत पुकारिया इनो पीठ दई तरफ हक, मैंने तो अपने तरफ से पूरा पूरी तरह से पुकार किया, पर इन्हीं लोगों ने खुदा की तरफ ही पीठ दिया हुआ है। पीठ देने का मतलब उससे विमुख हुए हैं और माया के तरफ, दुनिया की तरफ नजर है। फिर पूरी हकीकत बताई कि कोई कलाम हिंदवी का ल्यावत है दिल सक, काहू दिल में कुफर कोई बात कहे बुजरक। कहते हैं कि कोई कहता है ये हिंदी में लिखा है, किसी के दिल में बेईमानी है, पाप है, और कोई कोई ऐसे भी है जो कहते हैं कि बात तो तुम्हारी बहुत अच्छी है, बहुत सही है, पर हम स्वीकार नहीं कर सकते। फिर अब कहते हैं फिर बैठे विचार को इन बातां सुनी न कान। अब इस बात पर विचार विमर्श करने लगे कि इन लोगों ने अब तक तो बात नहीं सुनी, अब बात सुनाने के लिए क्या करना चाहिए। तो श्री जी ने दो सुंदर साथ को आदेश दिया कि आप लोग जाइए और शेख सलेमान से बात कीजिए कि वो औरंगजेब से हमारी मुलाकात करा दे। अब वो दो सुंदर साथ कौन है? लालदास जी और गोवर्धन जी। मैं ये नाम लेकर के क्यों रुक रहा हूं? ताकि हमें सोचने का मौका मिले। देखिए, हम सब में भले ही हमने वाणी बहुत पढ़ ली हो, चर्चा बहुत सुन ली हो, पर मान लीजिए कि जैसा विवाद लालदास जी और गोवर्धन जी का कुछ दिन पहले ही हुआ है और उस विवाद के कारण, खैर झगड़ा तो इतना बड़ा नहीं होगा, पर उसकी प्रतिक्रिया ऐसी रही, ऐसी की श्री जी ने कि सब कुछ छोड़ छाड़ के वो अनूप शहर को चल दिए थे। इतना बड़ा विवाद हो जाने के बाद हमारे जैसा व्यक्ति तो एक साथ काम करने के लिए तैयार ही ना हो। सच सच बताइए, हम तैयार होते? यहाँ लालदास जी और गोवर्धन जी फिर से साथ साथ में सेवा कर रहे हैं। दुनिया में एक अक्षरातीत के अलावा ऐसा कोई नहीं है जो पूर्ण हो। सब में कमियां होती है, सब में। हम ढूंढने लग गए तो जिन तनों में राज जी ने बैठ करके लीला की, हम तो उनकी भी कमियां निकाल सकते हैं। तो कमियां सब में होती है। किसी साधु ने कहा, बुरा जो देखन में चला बुरा न मिलिया कोई, जो दिल ढूंढा आपनो मुझसे बुरा न कोई। हमारी प्रवृत्ति यदि बुराई देखने की होगी, कमी देखने की होगी, हम कभी किसी की अच्छाई नहीं देख पाएंगे। और ये मनोवैज्ञानिकता है, एक साइकोलॉजी बन जाती है। मान लीजिए कि हम में से जैसे सभी लोग एक दूसरे को लगभग लगभग जानते ही हैं, हम बैठकर किसी एक व्यक्ति की बुराई करना शुरू करें, मैं किसी एक व्यक्ति की एक नकारात्मक बात बताऊं, तो क्योंकि अब मैंने नकारात्मकता की शुरुआत की है, दूसरे व्यक्ति को भी कोई दूसरा नकारात्मक पॉइंट याद आ जाएगा, वो बोलेगा कि हाँ वो तो ऐसा ही है। तीसरा उसमें एक और जोड़ेगा, ऐसे करके 10 15 20 25 कमियां हम बता देंगे। और यदि मैं उसी व्यक्ति की एक दो अच्छाई बताने लग जाऊं तो सबका दिमाग अच्छाई की तरफ जाएगा। फिर हम देखेंगे कि हाँ इसमें तो ये अच्छाई है, ये अच्छाई है, ये साइकोलॉजी है। और इंसान ऐसा है कि पहले बुराई देखता है। अभी दाबतुल जानवर को हम सुनेंगे कि उसकी प्रवृत्ति क्या है। तो जहां बात आती है दूसरे की गलती की, इंसान वहां सबसे अच्छा जज होता है। और जहां अपनी गलती की बारी आती है तो इंसान सबसे अच्छा वकील होता है कि नहीं नहीं, अपनी गलती को वो कहता है कि मुझसे गलती हो गई, दूसरे के विषय में कहता है कि उसने गलती की। दोनों में फर्क होता है।
यहाँ लालदास जी और गोवर्धन जी दोनों में ऐसा विवाद हुआ है, पर दोनों ने केंद्र बिंदु में रखा है जागनी का लक्ष्य, वाणी प्रचार का लक्ष्य और श्री जी का आदेश। इसलिए उनके अहंकार का टकराव ही नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि अहंकार नहीं होगा, अहंकार तो तब तक रहता है जब तक हम असंप्रज्ञात समाधि की अवस्था में नहीं पहुंचते। संप्रज्ञात समाधि तक भी अस्मिता का बीज मात्र होता है, तो अहंकार ऐसे समाप्त नहीं हो जाता। पर जिसके केंद्र बिंदु में लक्ष्य हो एक, उस लक्ष्य के लिए हम अहंकार को साइड रख सकते हैं, किनारा कर सकते हैं। हम जैसे सुंदर साथ जिनका कोई लक्ष्य ही नहीं है, चूंकि हम लक्ष्यहीन हैं इसलिए हमें सबकी कमियां दिखाई पड़ती है, क्योंकि लक्ष्य न होने से हम दिन भर वेले बैठे, खाली बैठे, खाली बैठा हुआ है तो हमारा दिमाग कहाँ जाएगा? हम कहते हैं ना खाली दिमाग, blank mind is devil's house बोलते हैं ना, तो हमारा मन नकारात्मकता की तरफ ही भटकता है। इसीलिए हम दूसरों की नकारात्मकता देखते हैं और वही नकारात्मकता फिर कैसा क्या हो जाता है, यो यथा चिंतयति तथैव भवति, जो जैसा चिंतन करता है वो वैसा ही हो जाता है। हम नकारात्मकता का चिंतन करेंगे, भले ही दूसरों की नकारात्मकता हो, वो कभी न कभी हम में आ ही जाती है। इसलिए यदि हमारा कोई बड़ा लक्ष्य हो तो हमें समय ही नहीं मिलेगा बुरे चिंतन करने का, किसी की बुराई के विषय में सोचने का। यहाँ इनका भी लक्ष्य बहुत बड़ा है, चूंकि श्री जी के सानिध्य में है ना। मैंने कल भी कहा था, जो व्यक्ति जितनी ऊंचाई की तरफ बड़ा होता है, जितनी ऊंचाई में पहुंचा होता है, उसका लक्ष्य भी उतना ही बड़ा होता है। श्री जी का लक्ष्य है पूरे ब्रह्मांड में तारतम्य ज्ञान फैलाने का। अब श्री जी के सानिध्य में रहने से सुंदर साथ ने भी उस, उस लक्ष्य को अपना ही लक्ष्य मान लिया है। इसलिए अहंकार कहीं ना कहीं होगा, पर उसको उन्होंने नज़रअंदाज किया और एक लक्ष्य रखा जागनी करने का। पुनः अब शेख सलेमान के पास जाते हैं लालदास जी और गोवर्धन जी, बात करते हैं कि हमें औरंगजेब बादशाह से मिलना है। शेख सलेमान जो पहले तो चमत्कार चाहता था, किमियागिरी चाहता था, सरकारी काम में आज भी लगभग वैसा ही होता है, ये भी सरकारी काम है ना। सरकारी कर्मचारी को आप देखेंगे, आप में से कोई होंगे तो ऑब्जेक्शन मत उठाना, अधिकांश सरकारी जो काम होता है ना, मान लीजिए आपको कोई भी प्रस्ताव पारित कराना है, वो सीधे कभी मना ही नहीं करते, लेकिन काम भी नहीं करते। मना इसलिए नहीं करते क्योंकि आप ऑब्जेक्शन उठाएंगे, और काम इसलिए नहीं करते ताकि आप थक हार करके उनको बोल दें कि चलो चाय पानी का बंदोबस्त कर देता हूँ, अब तो कर दे। इसलिए वो मना भी नहीं करते, काम भी नहीं करते। शेख सलेमान भी सरकारी कर्मचारी ही तो है, उसको चमत्कार चाहिए था जो सुंदर साथ से सीधे मिला नहीं। फिर सोचता है कि चलो आज मिलाऊं कल मिलाऊं, ये फिरते मास भय दो, दो महीने हो गए।
मिला नहीं रहा है। कभी कुछ कह देता है, कभी कुछ कहता है, बहाने वो बनाता रहता है। कभी कहता है कि पहले तो इन भेष सो मिलत नहीं सुल्तान, कहता है कि ऐसी वेशभूषा से बादशाह नहीं मिल सकता, उससे मिलना हो तो पहले भेष तुम्हारो बदलो तो सुल्तान सुनाओ कान। यदि तुम अपनी हिंदू वेशभूषा को बदल कर मुस्लिम वेशभूषा धारण कर लो तो मैं जाकर सुल्तान से आग्रह कर सकता हूँ कि वो तुमसे मिल ले। ऐसे विचार करते करते बहुत लंबा समय व्यतीत हो गया। देखिए, जो काम जितना महान होता है उसके लिए उतने ही धैर्य की आवश्यकता होती है। सामान्य रूप में ये सही है कि एक ही जगह पर इतने लंबे समय तक प्रयास करना बुद्धिमानी नहीं है, पर वहाँ लक्ष्य बड़ा है। वहाँ लक्ष्य ये है कि यदि औरंगजेब की जागनी हो जाती है तो जो ये समय लग रहा है ना, दो महीने का, चार महीने का या साल भर का भी जो समय लग रहा है, वो सारा वसूल हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट की तरह है। तो महान लक्ष्य की प्राप्ति के लिए इस तरह से धैर्यपूर्वक प्रयास प्रयत्न किया जाता है। हमारे जैसा होता तो एक दिन जाता, दो दिन जाता, दो दो महीने तक ये प्रयास कर रहे हैं। अब आपस में विचार विमर्श कर रहे हैं और सुंदर साथ कहते हैं कि देखिए, शेख सलमान के तो मन में खोट है, पाप है, वो मिलाना नहीं चाहता, अब हमें कोई और उपाय अपनाना चाहिए। अब लाल दरवाज़ा छोड़ करके श्रीजी सहित जितने सुंदर साथ थे सराय रोहिल्ला खान के मोहल्ले में आ गए और वहाँ ये निर्णय लिया गया कि जो 22 प्रश्न पहले तैयार किए थे ना हिंदी भाषा में, जो आशाजीत को भी दिखाया गया था, उन्होंने सोचा कि इन 22 प्रश्नों को फारसी में अनुवादित किया जाए। तो एक मुल्ला को बुलाया गया जो फारसी भाषा जानता था। दयाराम जी ढूंढ करके उस व्यक्ति को लेकर के आए तो वहाँ दयाराम जी किसी मुल्ला के पुत्र को लेकर के आए, उनका नाम था कायम। उन्होंने दयाराम जी ने, लालदास जी ने, सबने मिलकर कायम को, या कायम मुल्ला समझ लीजिए, उनको पैसे पर रखा कि आप हमारा इतना काम कर दीजिए, हम आपको पैसा दे देंगे। तो सबसे पहले कयामत का सात निशान प्रकट होने की बात को एक संवाद के रूप में, दो व्यक्तियों के संवाद के रूप में प्रस्तुत किया गया, जिसको मीरा जी शेख जी का बयान कहा जाता है। अब उसमें क्या-क्या लिखा हुआ था आप चाहें तो हमारे पुस्तकालय से पढ़ सकते हैं, मीरजी शेख जी का बयान है। इसमें मीरा जी हैं लालदास जी और शेख जी हैं श्री जी साहेब। लालदास जी प्रश्नकर्ता के रूप में हैं, वो सवाल पूछते हैं कयामत के बारे में और श्री जी उसका जवाब देते हैं। और उनको अब फारसी में अनुवाद किया गया है और उनकी जिल्द बांध करके चिट्ठी तैयार किए गए, रुक्के तैयार किए गए। और औरंगजेब के जितने भी नज़दीकी लोग थे बादशाह के, उनके पास पहुंचाने का प्रयास किया गया। तो सबसे पहले एक औरंगजेब बादशाह का धर्म गुरु था उस्ताद शेख निजाम, उसको रुक्का देने के लिए, चिट्ठी देने के लिए कई दिन तक उसके घर पे घूमते रहे। कहते हैं कोई दिन इनके यहाँ फिरे ना लायक देखा इस्लाम। सुंदर साथ ने देखा कि इसमें, इस व्यक्ति में धर्म पर चलने की वो काबिलियत नहीं, ये नालायक है। नाम भले ही शेख निजाम रखा है, भले ही औरंगजेब का धर्मगुरु है, पर वास्तव में धर्म में चलने की इसमें काबिलियत नहीं है। अब वहाँ एक सूरत का व्यापारी आया चांदनी चौक में, श्री जी का दर्शन किया। श्री जी का दर्शन करके वो श्री जी से थोड़ा प्रभावित हुआ तो कहता है कि मेरे पास एक ऐसा किताब है, उसका नाम है दज्जाल नामा। दज्जाल नामा ग्रंथ में दज्जाल की वास्तविकता बताई गई है कि वास्तविकता क्या है, दज्जाल किसे कहते हैं, उसकी शक्ति क्या है, ये सारी बात लिखी है। सुंदर साथ ने सोचा कि वो ग्रंथ हमें मिल जाए तो हमें भी पहचान हो जाए कि दज्जाल कैसा है। तो लालदास जी ने कई बार प्रयास किया। वो कहता है कि मैं आज दे दूंगा, कल दे दूंगा। दो चार दिन तक लालदास जी को वो अपने घर से खाली हाथ लौटाता रहा। उसके बाद कहता है कि मेरे पास दज्जालनामा तो छोड़ो, तफसीर हुसैनी है। लालदास जी ने पूछा कि इसमें क्या है? तो वो सौदागर, वो व्यापारी कहता है कि ये कुरान का अनुवाद है, तफसीर कहते हैं टीका। तो ये हुसैन साहब के द्वारा की गई कुरान की टीका है। उन्होंने आकर श्री जी से ये बात की। श्री जी ने कहा कि ये टीका मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, सुंदर साथ में मदद हो सकती है। लालदास जी कई दिन तक उसके पीछे घूमते रहे पर मिले नहीं। पास में दयाराम जी बैठे हुए थे। जब सुंदर साथ को निराश देखा उन्होंने तो कहा कि श्री जी साहब आप आदेश करें तो मैं लेकर के आ सकता हूँ। श्री जी ने कहा ठीक है, ले आइए। वे गए और बाजार में जा कर के, जहाँ उर्दू बाजार था, उर्दू बाजार में जाकर जहाँ कुरान बेचा करते थे उन लोगों से कहा कि हमें तफसीर हुसैनी चाहिए। अब मुसलमान हिंदू को कुरान कैसे दे देते भला? तो उन्होंने पूछा कि किसको चाहिए? दयाराम जी ने कहा मेरे पड़ोसी हैं, उन्होंने मंगवाई है। तो उन्होंने कुरान की तफसीर हुसैनी दे दी। उस समय अड़तीस रुपए में।
साढ़े तीन सौ वर्ष पहले की घटना है। तो अड़तीस रुपए में कुरान की टीका उपलब्ध हुई, उसको लेकर के श्री जी के पास आए। अब श्री जी ने उस तफसीर हुसैनी को कायम मुल्ला के हाथ में दिया और कहा कि ये आप हमें मायना करके सुनाओ, हिंदी में अनुवाद करके सुनाओ। सबसे पहले उन्होंने इन्ना इंजुलना नामक सूरत पढ़ी कुरान की, जिसमें तीन तकरार के विषय में लिखा हुआ था, लैलतुल कद्र के विषय में। लैलतुल कद्र क्या होता है? बहुत सारे सुंदर साथ इसको कहते हैं लैलतुल कद्र का मतलब ब्रज रास और जागनी। वास्तव में इसका अर्थ ऐसा नहीं है। लैलतुल कद्र का शाब्दिक अर्थ होता है कादर की लंबी रात। कद्र कहते हैं सामर्थ्यवान परमात्मा, लैल का मतलब रात्रि और तुलह मतलब लंबी, तो सामर्थ्यवान परमात्मा की लंबी रात्रि, ये उसका शाब्दिक अर्थ हुआ। जब आप भाव बताने जाएंगे तो लैलतुल कद्र का मतलब रात्रि हुई, उसके तीन भाग हैं। लैलतुल कद्र तीन भाग नहीं है, लैलतुल कद्र के तीन भाग हैं, ताकि तीन तकरार कहे सो भय तीनों इंड। तो वो तीन भाग हैं ब्रज, रास और जागनी। अब जब श्री जी ने ये सुना, कहते हैं इशारतें सारी खुली जो लिखी परवरदिगार। कुरान में जो बातें लिखी थी ब्रजरास और जागनी के विषय में वो सारी खुली। अब श्री जी कहते हैं हम ही थे ब्रजरास में, हम तीसरे आए इत, ये तो वही बात है जो हमको कही तित। हम ब्रजरास में थे, हम ही जागनी के ब्रह्मांड में आए, और वहां पर अर्थात श्री देवचंद्र जी ने जो हमारे हमें बताई थी ये तो वही बात है। उसके बाद इन्ना इंजुलना सूरत के बाद इन्ना आतेना सूरत पढ़ा, जिसमें यमुना जी का वर्णन है जोए कह करके, हौज को सर तालाब का वर्णन है और उसकी पाल का वर्णन है। उसको सुन करके श्री जी को इतना आनंद प्राप्त हुआ कि अब उसके अतिरिक्त उनको और कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा है। और ऐसा हुआ कि बिस्तर से उठने का भी मन नहीं करता है, लगातार वो तीन दिन तक सुनते रहे। बहुत मुश्किल से वो उठते होंगे नित्य क्रिया के लिए, वरना वो लगातार सुनते ही रहे। तीन रोज लग सेज से उठ ना सके तब, सुने सुकन तफसीर में कलाम रब्बानी जब। जब तफसीर हुसैन में वर्णित परम धाम की बातों को सुना, श्री जी को अत्यंत आनंद का अनुभव हुआ। इस तरह अब श्री जी ने उस बात को चिट्ठी में लिखी। चिट्ठी में लिख करके क्या कहा, सुनियो भीम मुकुंद जी, उद्धव केशव श्याम, हम पाती पड़ी मोहम्मद की, सब पाई हकीकत धाम। हमने तो मोहम्मद साहब के द्वारा लाई गई चिट्ठी को, पत्री को पढ़ा, जिसमें हमारे घर की बात लिखी हुई है, और कहते हैं हमारे घर की जो इशारत में लिखी हुई बातें हैं, इशारों में लिखी हुई बातें, हमारे अलावा दूसरा कोई समझ ही नहीं सकता। क्यों नहीं समझ सकता? क्योंकि और कोई तो समझे जो कोई दूसरा होए, हमारे अलावा और कोई अखंड का है ही नहीं। जीव सृष्टि भला परम धाम की बातों को क्या समझी। इस तरह की पाती लिख करके जगह जगह पर भिजवाई गई। और उधर श्री जी ने नौतनपुरी में पहले पाती भेजी थी, जिसका वर्णन हमने कल सुना था। हो सकता है कि उसी की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप नौतनपुरी से तीन सुंदर साथ आए, प्रेम जी, नाग जी और संग जी। उनके मन में यह भावना थी कि हम मिहिर राज जी को समझाएंगे, गादी के प्रति आस्था उत्पन्न कराएंगे, और अगर ऐसा हुआ तो गादीपति महाराज का गुजारा चलेगा, क्योंकि बिहारी जी तो जागने के लिए निकल नहीं रहे थे। जो भी पैतृक संपत्ति होगी भौतिक, उसका उपभोग कर रहे थे। अब उन्होंने सोचा होगा कि श्री जी यदि मिल जाते हैं तो हमें फिर से पहले की तरह सुंदर साथ का चढ़ावा आने लगेगा। ये लोग पहुंचे समझाने के लिए, दिल्ली में आए, श्री जी से मिला मुलाकात हुई। अब मुलाकात के बाद आए थे, आए तो थे समझाने के लिए, थोड़ा बहुत समझाने का प्रयास भी किया, पर जब श्री जी की चर्चा शुरू हुई, श्री जी की चर्चा में उन्होंने जोश देखा और वहीं उसी चर्चा में उन्हें श्री देवचंद्र जी का दर्शन हुआ। श्री जी जब चर्चा करते हैं तो जिसके मन में जैसी कामना होती है उसके हिसाब से उनको दर्शन प्राप्त होता है। किसी के मन में देवचंद्र जी का दर्शन करने की भावना है तो उसी रूप में, किसी के मन में ब्रज वाले स्वरूप के प्रति आस्था है तो उसी रूप में, किसी के मन में अरब वाले स्वरूप के प्रति आस्था है तो उसी रूप में। क्या कहते हैं, जाको दिल जिन भांत सो तासो मिले तिन विध, मन चाहिया स्वरूप होए के कारज किए सब सिद्ध। अब देवचंद्र जी को जब इन्होंने देखा कि वो तो यहां पर विराजमान है, अब उन्होंने क्या किया कि श्री जी के प्रति अपनी आस्था व्यक्त की और कहा कि हमने श्री देवचंद्र जी को आपके अंदर देखा है और हमने ये ये भी निश्चित कर लिया है कि आप ही धर्म का, निजानंद का कार्य कर रहे हैं।
और सनंद की जो वास्तविकता है उसको भी उन्होंने समझा और कहा कि हम सुंदर साथ को इसकी वास्तविकता बताएंगे। उन्होंने वहीं से चिट्ठी लिखी दिल्ली से ही, और जहाँ जहाँ सुंदर साथ थे सबके लिए पास चिट्ठी भेजा। और उस चिट्ठी में क्या लिखा था कि सुंदर साथ जी, हमने तो श्री देवचंद्र जी को यहाँ पर देखा है, वहाँ नौतनपुरी में नहीं, यहाँ श्री जी साहेब में देखा है, आप भी श्री जी साहेब की तरफ ईमान लेकर के आना। अब क्या हुआ, शेख बदल और नाग जी एक ठौर किए जब। यहाँ शेख बदल जी मुसलमानों के प्रतीक के रूप में हैं और नागजी भाई हिंदू के प्रतीक के रूप में। श्री जी ने क्या किया, हिंदू और मुसलमान दोनों को एक किया, एकीकरण किया। संग जी शामिल होए के ताम खिलाया तब। अब श्री जी ने क्या किया कि दोनों पक्ष के लोगों को इकट्ठा किया और परम धाम के ज्ञान का, ब्रह्म ज्ञान का रसास्वादन कराया, जिससे उनके हृदय का सारा कुफ्र, सारी बेईमानी, सारी अज्ञानता समाप्त हो गई। वहां 22 दिन तक सुंदर साथ श्री जी के सानिध्य में रहे। इससे पहले एक और प्रसंग आया था 22 दिन का, ये दूसरा प्रसंग है। 22 दिन तक रहने के बाद नागजी और संगजी दोनों नौतनपुरी के लिए प्रस्थान करते हैं, लेकिन प्रेम जी के मन में है कि मुझे वापस नहीं जाना है, मुझे श्री जी के चरणों में ही रहना है। ये दोनों, ये दोनों चले गए। जब नौतनपुरी पहुंचे, नौतनपुरी पहुंच करके उन्होंने अपने तरफ से तो बात कर दी, जो देखा था उन्होंने स्पष्ट बोल दिया, पर बिहारी जी महाराज इस बात से इतने नाराज हुए कि गादी छोड़ करके वो भाग गए और दूर जा करके किसी स्थान पर बैठ गए। लौटाने पर भी नहीं लौट रहे हैं, कितनी अनुनय विनय कर रहे हैं लेकिन लौट नहीं रहे हैं, चरणों में प्रणाम कर रहे हैं फिर भी वो मान नहीं रहे। 3 दिन तक एक ही स्थान पर वो रहे। बाद में उन्होंने शर्त रखी कि यदि आपने अपनी बात वापस नहीं ली तो मैं नहीं आऊंगा। अब क्या हुआ, फेर ठौर ठौर पाती लिखी अपने फिरे की, मत कोई ल्याइयो ईमान तरफ श्री जी साहेब जी। नागजी और संगजी में आत्मबल थोड़ा कम पड़ गया। प्रेमदास जी में तो इतना था कि वापस घर आने का भी नहीं सोचा उन्होंने, लेकिन नागजी और संगजी चले गए। वहां जाकर के अब ईमान में वो दृढ़ नहीं रह पाए। ये दज्जाल का स्वरूप है, ये माया की शक्ति है। देखिए, एक बार साक्षात दर्शन होने के बावजूद भी माया हमारे ईमान को यदि हिला सकती है, डगमगा सकती है, तो सोचे कि माया की शक्ति क्या है। सामान्य सुंदर साथ की तो फिर हैसियत ही क्या है। माया में बहुत शक्ति है, क्योंकि उन्होंने तो देखा ना, दिल्ली में प्रत्यक्ष अनुभव किया, साक्षात्कार किया कि श्री जी के अंदर ही देवचंद्र जी विराजमान है। इसके बावजूद भी बिहारी जी महाराज के दबाव में आकर के वो चिट्ठी लिखने पर बाध्य हो रहे हैं। ये माया का ही तो बल है, वरना वो कह सकते थे कि महाराज जी आपको गादी में बैठना है तो बैठिए, नहीं बैठना है तो मत बैठिए, जो हमने देखा है वो सही है, हम वो शब्द वापस नहीं लेंगे। पर वो ऐसा नहीं कर पाए, ये माया का बल है। उन्होंने पत्र लिखा, कहते हैं कि नहीं नहीं, हमने जो पहले बात लिखी थी ना कि मिहिर राज जी के अंदर देवचंद्र जी विराजमान है, वो सही नहीं है, वो तो हमने गलती से लिख दिया था, वास्तव में यहीं पर देवचंद्र जी महाराज विराजमान है, इसलिए कोई भी उनके तरफ, श्री जी के तरफ विश्वास लेकर के न आए। महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि श्री महामती कहे सुनो साथ जी, जो तुम में बीतक लिखी लो महफूज में तुम्हारे ताले हक। ये जो बात है ये तो पहले से ही लोह महफूज में लिखा हुआ है। लोहे महफूज का तात्पर्य क्या है? ऐसा कहा जाता है कि अक्षरधाम और परमधाम के बीच में, योगमाया और परमधाम के बीच में एक ऐसा स्थान है जहां लोहे की तख्ती में कुरान की आयतें लिखी हुई है और वहां से जबराइल ला ला करके मोहम्मद साहिब को दिया करता था। वास्तव में ये एक आलंकारिक वर्णन है। ये बताने का प्रयास किया जा रहा है कि जैसे पत्थर में कोई चीज़ खुदाई करके लिखी जाती है कितनी मजबूत होती है, खुदाई से जो लिखी जाती है ना, इसी तरह से लोहे में जो लिखी गई है वो तो उससे भी मजबूत होगी, वो तो मिटेगी नहीं। तो यहाँ कुरान के ज्ञान को अखंड बताने का प्रयास किया है। तो उस कुरान में पहले से ये बातें सब लिखी हुई है और जो उसमें लिखा है वो तो हकीकत में होना ही है, ऐसा श्री लालदास जी कह रहे हैं। अब अगला प्रकरण है नलुवों का वृत्तांत। नलुआ मतलब चिट्ठी। अब सुंदर साथ ने रोहिला खान की सराय में बैठ करके विचार किया कि किस तरह से औरंगजेब तक संदेश पहुंचाया जाए। तो औरंगजेब के दरबारियों में से एक दरबारी थे रिजवी खान। उनके घर 10-20 दिनों तक चक्कर लगाते रहे, मोहम्मद साहब की बात भी की, लेकिन जीव सृष्टि होने के कारण रिजवी खान उसको नहीं समझ पाए। शेख निजाम के घर में इससे पहले भी गए थे, इसके बाद भी जाते हैं, फिर भी वो सुनने के लिए तैयार नहीं होता है। और सुंदर साथ ने सुना कि एक फ़कीर है उनका नाम है शेख वाजिद, सूफी फकीर है और वो बंदगी में लगा रहता है। उनके पास गए और उनसे बात की कि किस तरह से कयामत आ चुकी है। और फिर सागर मल्ल नाम का एक व्यक्ति था, उनके घर में भी दस बार गए। इससे पहले शेख वाजिद के घर में भी दस बार जाने का प्रसंग है, रजवी खान के घर में भी दस बीस दिन तक गए हैं, शेख निज़ाम के घर में कहते हैं फिरत रहे मास एक। इतने लंबे लंबे समय तक सुंदर साथ जागने के लिए प्रयास कर रहे हैं, पर कोई भी जागृत नहीं हो रहा है। अब बार बार घरों में जाने पर भी कोई नहीं जग रहा है, कोई नहीं समझ पा रहा है। तो सुंदर साथ ने बैठ करके विचार विमर्श किया कि चिट्ठी लिखी जाए, प्रश्न लिखे जाएं और जाकर के इन दरबारियों को दिया जाए, जिनमें पांच दरबारी प्रमुख थे, और एक व्यक्ति को संदेशवाहक बनाया जाए। तो तय किया गया कि कांजी भाई को संदेशवाहक बनाया जाए। कांजी भाई ने चिट्ठी ली, पांच तैयार, पांच नलवे तैयार किए गए और ये पांचों चिट्ठी जो है लिखी, तो बात तो एक ही थी उसमें, पर पांच व्यक्तियों के लिए लिखी थी। चिट्ठी में क्या बात लिखी थी, कहते हैं हकीकत कयामत की और पहचान इमाम हजरत ईसा आइया हकीकत दीन इस्लाम। उसमें कयामत के विषय में बात लिखी हुई थी कि कयामत के निशान कैसे जाहिर हो चुके हैं। देखिए, जब बात कयामत की आती है तो सारे मुसलमान डरते हैं। इसी को हम महाप्रलय कहते हैं हिंदू मत में, तो हिंदू भी डरते हैं। जबकि जो कयामत शब्द है इसका तात्पर्य कायम होने से है, अखंड होने से है। केवल ये नहीं सोचना चाहिए कि दुनिया में विस्फोट हो जाएगा, सब मर जाएंगे। वैसे तो चाहे डरे चाहे न डरे, मृत्यु तो सबकी तय है, एक दिन तो सबको मरना ही है। पर जो आध्यात्मिकता को समझ जाता है, जो ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति होता है, कभी मृत्यु से नहीं डरता है। तो मुसलमान जाहिरी अर्थ लेते हैं कि कयामत के जो निशान बताए गए हैं वो वास्तव में दिखाई पड़ेंगे। वे निशान कौन-कौन से थे? एक तो ये कि ईसारू अल्लाह का आगमन होगा, अब उसकी प्रतीक्षा कर रहे हैं। ईसारू अल्लाह कौन है? श्यामा जी। अल्लाह की जो रूह है, राज्य की अर्धांगिनी श्यामा जी, जिनका प्रकटन हो चुका था देवचंद्र जी के रूप में, और वही दूसरे जामे में इंद्रावती जी के अंदर बैठ करके लीला कर रही हैं। इमाम मेहदी, इमाम कहते हैं आखिरी धर्मगुरु जो है, आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी साहिब जमाम प्राणनाथ जी भी जाहिर हो चुके हैं। और ऐसे में और कौन-कौन सी निशानियां दिखाई पड़ेंगी? तो कहते हैं असराफिल जबराइल उतरे अरस से, बेहद मंडल से असराफिल और जबराइल दोनों आ चुके। ये कौन है?
असराफिल को जागृत बुद्धि का फरिश्ता बताया है और जबराइल को राज्य के जोश की शक्ति। जबराइल का काम क्या है? ब्रह्म सृष्टियों की हिफाजत करना, सुरक्षा करना। सुरक्षा किससे? माया में जाने से, दज्जाल से। और जो कोई भी परमधाम की ब्रह्म सृष्टि है, थोड़ी सी भी जागृति यदि आई है और राज्य की तरफ से यदि विश्वास है, राज्य के लिए समर्पण होने की भावना है, समर्पण करने की भावना है, तो ऐसी ब्रह्म सृष्टि, ऐसा सुंदर साथ माया के इस तीव्र प्रवाह में फिसल तो सकता है पर गिर नहीं सकता। ये रक्षा कौन करता है? राज्य ने ये जिम्मा जब्राइल को सौंपा हुआ है। और ये रक्षा किसी भी तरह हो सकती है। जैसे कभी-कभी रक्षा करने के लिए क्या करना पड़ता है, अलग-अलग परिस्थिति होती है ना। जैसे आपने पहले से ही बता दिया किसी को कि बेटा सड़क पर मत जाना, यहाँ पर बहुत स्पीड में गाड़ियाँ चला करती हैं। एक तो रक्षा इस तरह हो गई कि पहले से ही बता दिया, सावधान कर दिया। अब दूसरा, किसी को सावधान नहीं कर पाए, कान में ईयरफोन लगा करके सड़क पर चल रहा है, ठीक है, पीछे से गाड़ी आ रही है पूरी तेजी के साथ में, हॉर्न भी दिया जा रहा है, पर क्योंकि कान में ईयरफोन है उसको सुनाई नहीं पड़ रहा है। तो जो दूर से व्यक्ति देख रहा है कि पीछे से गाड़ी आ रही है, ऐसा व्यक्ति क्या करेगा, दौड़ते हुए जाएगा, धक्का लगा देगा, उसको भी गिरा देगा, खुद भी गिर जाएगा, गाड़ी चली जाएगी। और उस व्यक्ति को क्योंकि वो इतना घुसा हुआ है म्यूजिक में कि उसको पता भी नहीं चला कि मुझे धक्का क्यों दिया गया, पर रक्षा तो हुई, चोट लगी। पर चोट लगाने का प्रमुख उद्देश्य वहां पर क्या है? मारना नहीं, बचाना है। जैसे महावजी बाई को लगी थी, है ना, महावजी बाई को झटका लगा ना, लालदास जी को भी झटका लगा। तो जो ऐसे झटके लगे हैं वो बचाने के लिए है, फंसाने के लिए नहीं है। छोटे लाभ रूपी जो लालच है उससे हटा करके बड़ा लाभ देने के लिए, तो ये काम जब्राइल करता है। और असराफिल क्या काम करता है? असराफिल के विषय में बताया है कि असराफिल सूर फूंकता है। वाणी की अंतिम चौपाई में भी हम कहते हैं, एक सूरे उड़ाए के दिए, दूसरे तेरे ही में कायम किए, है ना। दो बार सूर फूंकने का वर्णन है। तो कुरान में जैसे कयामत के सात निशान है, कते परंपरा में बाइबल में भी इस तरह से सात निशानियों का वैसे वर्णन है। तो असराफिल के विषय में जैसे कहा गया है कि वो दो बार सुर फूंकेगा। पहली बार सुर फूंकने पे ऐसा कहा जाता है कि बड़े बड़े जो पहाड़ होंगे वो भी रुई की तरह उड़ जाएंगे। इसका तात्पर्य क्या है कि पांचवें दिन की लीला में जब ब्रह्मवाणी का अवतरण हो रहा था, वाणी का प्रचार प्रसार हो रहा था, वहां बड़े-बड़े पहाड़ जैसे धर्मगुरु थे जिनका सम्मान दुनिया में बहुत ऊंचा था। चाहे वो चिंतामणि जी हुए, चाहे हरिद्वार के जितने पंडित हुए, या फिर आप कालपी के मौलवियों का प्रसंग आगे सुनेंगे, या ये या जितने औरंगजेब के दरबारी हैं, ये सभी ज्ञान से इस तरह से परास्त हुए जैसे कि कोई रुई हो। इतनी सरलता से रुई का जो एक फाहा, एक छोटा सा टुकड़ा होता है ना, उसको उड़ने के लिए तेज हवा की भी जरूरत नहीं होती है। तो असराफिल जब पहली बार सूर फूकेगा तो ऐसा होगा, और दूसरी बार सूर फूकने पर दुनिया कायम हो जाएगी, ऐसा बताया है। तो जबराइल और असराफिल का हो गया। आगे कहते हैं आजूज माजूज जाहिर। आजूज और माजूज क्या है? इनको दो चूहे के रूप में बताया है। आजूज और माजूज दो चूहे हैं। एक को सफेद चूहा कहा जाता है, दूसरे को काला चूहा। तो जो सफेद चूहा है उसको दिन के रूप में कहा गया है, काले चूहे को रात के रूप में। सफेद चूहा उसके लिए कहा गया है कि जो आजूज है वो सौ हाथ का है और माजूज एक हाथ का। इनकी तीन फौज बताई गई है, तुलह, ताब और शाब, सुबह, दोपहर और शाम। कहते हैं कि अष्ट धातु की जो दीवाल है उसको ये लोग चाटते रहते हैं, दिन भर चाटते हैं और रात को ये चाटना बंद कर देते हैं। लेकिन जब रात शाम हो जाती है ना, तो वो दीवार बिल्कुल पतली रह जाती है, एक धागे की तरह बारीक, कभी भी टूट सकती है ऐसा। और लेकिन रात को जब चाटना बंद कर देते हैं, सुबह उठते उठते वो दीवार वैसे की वैसी हो जाती है। अब ऐसा कहा जाता है कि जिस दिन वो दीवार टूट जाएगी उस दिन महाप्रलय हो जाएगा। और उनकी जो तीन फौज है उसमें चार लाख सैनिक बताए हैं। इसका तात्पर्य क्या है? आजूज और माजूज जाहिर होने का तात्पर्य, पहले तो चार लाख का मतलब समझते हैं। चार लाख को आप तीन सौ साठ से भाग करते हैं तो समय निकलता है ग्यारह सौ वर्ष। मोहम्मद साहब के जाने के बाद ग्यारहवीं सदी में आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी का आगमन होगा, ये बताया है। जो चार लाख फौजें हैं ये उसकी तरफ संकेत कर रहे हैं। अष्ट धातु की जो दीवार है वो मानव शरीर है। ये आठ धातु से मिलकर के रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ओज, ये मिलकर के बने हुए हैं। दिन में मनुष्य की प्रवृत्ति सौ तरह की होती है, इसको सौ हाथ का बताया है। रात को सो जाता है इंसान, एक ही तरफ नींद में प्रवृत्ति होती है, स्वप्न की तरफ। दिन भर ये जो आजूज की फौजें हैं वो शरीर को चाट चाट करके, चाटने का मतलब क्या है कि दिन में हम काम करते हैं ना, तो दिन भर काम करके रात को इंसान को लगता है कि बस आज का दिन तो ख़त्म ही हो गया, ऐसा लग रहा है कि बस मर ही जाऊंगा, शरीर इतना टूट जाता है दिन भर के थकान में। लेकिन सुबह होते ही वापस तरोताजा ये अष्ट धातु की दीवार फिर से खड़ी हो जाती है। फिर दिन भर हम माया का काम करते हैं, रात को वैसा ही लगता है, थक हार जाते हैं, अगले दिन फिर से ऐसा। और एक दिन ऐसा होता है कि अष्ट धातु की जो दीवार है शरीर रूपी वो छूट जाती है। तो ये आजूज और माजूज की बात है, जिसको, जिसका भेद श्री जी ने खोला इस ब्रह्मवाणी में। और आगे कहते हैं उगा सूर मगरब। मगरब का तात्पर्य है पश्चिम। सूर्य पूर्व में उगता है कि पश्चिम में उगता है? यहाँ सूर्य के पश्चिम में उगने की बात की जा रही है। सूर्य किधर उगता है? सूर्य पूरब में भी नहीं उगता है, पश्चिम में भी नहीं उगता है, जबकि पृथ्वी घूमती है, है ना? सूर्योदय थोड़ी होता है, पृथ्वी घूमती है। हमें गलत पढ़ाया जाता है। हाँ, सुबह सूर्य को हम जिस दिशा में देखते हैं उसको हम पूर्व कहते हैं, है ना? पूरब दिशा से सूर्य का उगना निश्चित हुआ है कि सूर्य के उगने से पूरब दिशा निश्चित की गई है? सूर्य से, है ना? दिशाओं से सूर्य नहीं है, सूर्य से दिशाएं हैं। इतना समझ में आया? इसी तरह कतेब परंपरा के अनुसार जो ज्ञान का सूर्य उदय हुआ है मोहम्मद साहब के रूप में अरब में, हमारी सभ्यता हमारी संस्कृति से बिल्कुल विपरीत, जैसे पूरब और पश्चिम, भाषा अलग, वेशभूषा अलग, आहार व्यवहार सब अलग। और जब परब्रह्म कयामत के समय में आएंगे तो उसके बिल्कुल विपरीत होगा।
हिंदुओं में आएंगे। कल की चर्चा में भी हमने चौपाई सुनी कि कृपा हुई कृपा हिंदुअन पर हुई अति घनी, जित आखिर को आए धनी। तो धामधनी अक्षरातीत श्रीराज जी हिंदू तन में आए, भाषा भी अलग हो गई, वेशभूषा भी अलग हो गई, तो मुसलमानों के लिए पश्चिम हुआ कि नहीं हुआ? यहाँ ऐसे दिशा के हिसाब से नहीं कि भारत जो है वो अरब से पश्चिम में पड़ता है, इस हिसाब से नहीं, विचारधारा की विपरीत दिशा को दर्शाया जा रहा है। और कहा गया कि ये जो सूर्य होगा मुसलमानों के लिए बिना प्रकाश का होगा। इसका मतलब क्या है? बिना प्रकाश का सूर्य कहने का तात्पर्य ऐसा नहीं कि प्राणनाथ जी के द्वारा ज्ञान का प्रकाश नहीं हुआ, मोहम्मद साहब से हो गया, ऐसा नहीं है। यहाँ बिना प्रकाश का कहा जाने का तात्पर्य मुसलमानों के लिए बिना प्रकाश का होगा। यदि अंधे को दिन में नहीं दिखाई पड़ता है तो सूरज का क्या दोष है? नहीं है ना। मुसलमान यहाँ अंधे बने रहे। क्या सोचकर अंधे बने रहे? कि ये तो हिंदू तन में है। अभी हमने प्रसंग सुना ना, कोई कहे हिंदवी में नहीं लिखी एह कलाम, बाता तो बरहखे पर हमें रवा नहीं इष्टाम। वो देखना ही नहीं चाह रहे थे। वो चाहते हैं कि फारसी भाषा में हो, मुस्लिम वेशभूषा में हो, मुसलमानों के बीच में हो, इसीलिए वो देखना नहीं चाहते थे। तो कहा गया कि मुसलमानों के लिए ये सूर्य बिना प्रकाश का होगा। वास्तविकता तो यह है कि मोहम्मद साहिब को दूज का चांद कहा गया है। जो बसरी मोहम्मद है, बसरी स्वरूप, उनको दूज का चांद कहा है। मलकी स्वरूप श्री देवचंद्र जी को पूर्णमासी का चंद्रमा कहा गया है। और हकी स्वरूप श्री प्राणनाथ जी को क्या कहा है? दोपहर का सूरज। इसका कारण क्या है? जब दूज का चांद हम देखते हैं, दूज के चांद के प्रकाश में कुछ नहीं दिखता, केवल दूज का चांद दिखता है कि हाँ चांद निकला है। इसी तरह से मोहम्मद साहब के द्वारा जो ज्ञान आया उससे किसी को पहचान नहीं हुई, पर हाँ पता सबको चला है कि कोई मोहम्मद साहब है, अल्लाह की पहचान किसी को नहीं हुई। देवचंद्र जी को पूर्णमासी का चंद्रमा इसीलिए कहा गया क्योंकि पूर्णमासी के चंद्रमा में हम मकान देख सकते हैं, पेड़ पौधे देख सकते हैं। यहाँ तक हुआ तो जिसको हम अच्छे से जानते हैं ना, उसको थोड़ी दूर से भी पहचान लेते हैं। छोटी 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 चीज़ों को, मतलब जैसे मान लीजिए कि कोई डिब्बा वगैरह है, कोई कुर्सी वगैरह है, ऐसे ऐसे सामान को हम पहचान सकते हैं। लेकिन जो बहुत सूक्ष्म चीज़ें हैं ना, चींटी है, छोटे छोटे सुई है, ऐसी चीज़ों को हम नहीं पहचान सकते। और चंद्रमा के अंधेरे में ही हमें रस्सी में सर्प का, सर्प में रस्सी का, ठूंठ में इंसान का, इंसान में ठूंठ समझ में आता है? जैसे लकड़ी होती है ना, सूखा हुआ जो पेड़ होता है, कटा हुआ छोटा सा, तो ठूंठ में इंसान का, इंसान में ठूंठ का, ऐसे जो भ्रम होता है, संशय बना रहता है। देवचंद्र जी के माध्यम से जो ज्ञान जाहिर हुआ उसमें मुख्य मुख्य बातें तो जाहिर हो गई, जैसे ब्रज की लीला की पहचान की सुंदर साथ ने, रास लीला की पहचान की, परम धाम की लीला की भी पहचान की, पर धर्म ग्रंथ के जो सूक्ष्म भेद थे वेद और कतेब दोनों पक्ष के, वो देवचंद्र जी के तन से नहीं खुले। इसका मतलब ये नहीं समझना कि उनको नहीं आते थे, खुले नहीं है। और हकी स्वरूप श्री प्राणनाथ जी से उनको दोपहर का सूरज इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जब दोपहर में सूर्योदय, दोपहर में जब सूर्य निकला होता है तो हम दूर से भी जमीन पे चल रही छोटी-छोटी चींटी को भी रेंगते हुए देख लेते हैं, उसमें कोई भ्रम नहीं रह जाता। तो प्राणनाथ जी की वाणी ने सारे भ्रम को समाप्त कर दिया है। एक एक बात की बारीकी को उन्होंने दिखाया है, चाहे परम धाम की बात हो, चाहे इस दुनिया में धर्म ग्रंथों की बात हो। ब्रजरास लीला को देवचंद्र जी ने चर्चा के रूप में प्रकट किया, पर उसके भी भेद वाणी में खुले श्री प्राणनाथ जी के द्वारा, तो इसलिए उनको दोपहर का सूर्य कहा गया है। अब आगे प्रसंग आया है दाबतुल अर्ज जानवर का, जिसके विषय में कहा जाता है कि उसके सिर में पहाड़ी बैल के सींग, सुअर की जैसी आंखें, मुर्गे की जैसी गर्दन, गीदड़ की जैसी पीठ, शेर की जैसी छाती होगी, हाथी के जैसे कान होंगे। इसका तात्पर्य क्या है? काना दज्जाल के विषय में कहा जा रहा है कि एक ऐसा दज्जाल होगा जिसकी एक आंख होगी और वो एक गधे पर सवार होगा, और वो गधा कितना ऊंचा होगा, कहते हैं सात समुंदर का पानी भी उस गधे के घुटने घुटने तक आएगा। इसका तात्पर्य क्या है? कब्र से मुर्दे उठने का वर्णन है, इसीलिए मुसलमान, ईसाई वगैरह लोगों को दफनाते हैं मरने के बाद, तो उसका तात्पर्य क्या है? ये जो कयामत के कुछ और निशान हैं, इन सब की चर्चा सुनेंगे हम कल। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। आजुज माजुज जाहिर, उगा सुर मगरब, दाभा हुई जाहिर, ए सब लिखे सबब, ए सब लिखे सबब। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।